World water day 2023। दोस्तों पूरे विश्व में 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है हर साल। तो यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कि 22 मार्च को विश्व जल दिवस यानी कि World Water Day मनाया जाता है। तो यह कब से मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, इसका मनाने का उद्देश्य क्या है, और साथ ही साथ जो इम्पोर्टेंट है थीम, हर साल थीम के साथ मनाया जाता है। तो इस वर्ष का जो थीम क्या है वो भी मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा। तो चलिए हम लोग एक एक करके सारी चीज़ों को देखते हैं। तो 22 मार्च को पूरे विश्व में विश्व जल दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने की शुरुआत 22 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे से आरंभ हुआ है। तो इसको जो है 1993 से स्टार्ट किया गया है मनाने के लिए, यानी कि पहला जो है सबसे पहले मनाया गया था विश्व जल दिवस वह 22 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को मनाया गया था। इस पृथ्वी पर 71% जल उपलब्ध है, परंतु पीने योग्य स्वच्छ पानी बहुत कम है। दोस्तों पूरा अर्थ में बात करते हैं तो यहाँ पर 71% जल है, वाटर है, जो कि समुद्र में, महासागरों में और अन्य जगहों पर उपलब्ध है, लेकिन वो सब सारी चीज़ें पीने के लिए योग्य नहीं है। उसको साफ करके कुछ छान करके पीते हैं, लेकिन अगर स्वच्छ पानी जो है पीने योग्य है तो वह बहुत ही कम है इस पृथ्वी में। तो इसी कारण से बहुत सारे ऐसी जनसंख्या हैं, ऐसे जीव जंतु हैं जिनको स्वच्छ पानी नहीं मिल पाता है। हमारे अपने ही देश भारत में बात करें तो यहाँ पर भी हम लोगों को बहुत सारी ऐसी जगह मिल जाएगी जहाँ पर स्वच्छ पानी उपलब्ध नहीं हो पाती हैं। लोगों को यहाँ वहाँ से स्वच्छ पानी जुगाड़ी करना पड़ता है, जुगाड़ करके पीते हैं। और अन्य देशों में भी आप, आप लोग देखेंगे तो वहाँ पर भी स्वच्छ पानी नहीं होने के कारण से बहुत सारे बहुत प्रकार के रोग हो गए हैं, बहुत ही समस्या उत्पन्न हो जाती हैं। अब इसको मनाने का उद्देश्य को देखते हैं तो सबसे पहले जो उद्देश्य है कि दुनिया के सभी देशों में स्वच्छ और सुरक्षित जल को सभी लोगों तक पहुंचाना और साथ ही जल के संरक्षण पर भी ध्यान देना तथा लोगों को जागरूक करना। तो इसका जो सबसे मेन उद्देश्य है कि दुनिया में जितने भी देश हैं उनको स्वच्छ जल मिले और साथ साथ में सुरक्षित जल सभी लोगों तक, जितने भी लोग हैं उनको पहुंचाना है और साथ साथ अन्य जीव जंतुओं के लिए भी स्वच्छ जल तक उपलब्ध कराना है और जल के संरक्षण को यानी कि जल को बचाना कैसे है इस पर भी ध्यान दिलाने के लिए और साथ ही साथ में लोगों को इस बारे में जागरूक करने के लिए ही इसका उद्देश्य है विश्व पृथ्वी सॉरी विश्व जल दिवस को मनाने का। तो ये आप लोग ध्यान रखना है कि लोगों को जागरूक करने के लिए, साथ साथ जल के संरक्षण पर ध्यान देने के लिए और सभी लोगों को, सभी जीव जंतुओं को स्वच्छ और सुरक्षित जल पहुंचे, इसी उद्देश्य से विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। आप लोग सुने ही होंगे जल ही जीवन है, वाटर इज लाइफ। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त लाइन है, जल ही जीवन है, इसके बिना हम लोग जीवन की कल्पना ही नहीं कर सकते हैं। तो ये जल ही जीवन है, इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमें चाहिए कि जल के संरक्षण बहुत ही अच्छी तरीके से होना चाहिए और सभी लोगों को सुरक्षित जल मिलना अत्यंत ही आवश्यक है। अब बात करते हैं थीम, जो कि इम्पोर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं 2023 यानी कि 2023 यानी इस वर्ष का जो थीम है वो है एक्सेलरेटिंग चेंज, परिवर्तन में तेजी, इसको हम लोग हिंदी में कहेंगे। तो ये एक्सेलरेटिंग चेंज है इस वर्ष का थीम यानी 2023 का। वहीं हम लोग पिछले साल की बात करें 2022 वाला, तो ground water making the invisible visible, तो ये इंग्लिश में, इसी को हिंदी में कहेंगे भूजल अदृश्य को दृश्यमान बनाना। तो ये पिछले वर्ष का थीम है, लेकिन हम लोगों को ध्यान रखना है 2023 वाला जिसका है थीम एक्सेलरेटिंग चेंज, परिवर्तन में तेजी। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और हो सकता है क्वेश्चन यहीं से पूछ लिया जाए आप लोगों के लिए। तो दोस्तों ये तो था थीम इस वर्ष का। अब बात करते हैं कि कुछ उपाय को थोड़ा सा देख लेते हैं। तो जल संरक्षण के कुछ उपाय। जल संरक्षण हर मानव की पहली प्राथमिकता होनी चाहिए। तो जल संरक्षण करने के लिए हर मानव की पहली प्राथमिकता होना चाहिए। अगर जल नहीं होगा तो हमारा कल नहीं होगा और हम लोग भावी पीढ़ी को भी नहीं दे पाएंगे अगर हम लोग जल के संरक्षण नहीं करेंगे तो। स्वयं के साथ साथ अन्य लोगों को पानी की महत्ता बताना और समझाना। हमें चाहिए कि हमें अपने साथ साथ में अन्य लोगों को भी पानी का जो है महत्व किस प्रकार है उसको बताना चाहिए, साथ साथ में समझाना चाहिए किस प्रकार से इसका उपयोग हो, इसका सदुपयोग कर सके। जनसंख्या और औद्योगिकरण पर नियंत्रण करना। हमें चाहिए कि जनसंख्या पर और औद्योगिकरण पर नियंत्रण करना। सरकारों को भी चाहिए कि इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान दे करके उस पर नियंत्रण करें, तब जा कर के जल संरक्षण हो पाएगा। जल का अनावश्यक उपयोग ना करें। जब तक आवश्यक ना हो तब तक जल का उपयोग नहीं करना चाहिए, यानी कि अनावश्यक उपयोग नहीं करना चाहिए। हमें सोच समझ कर ही जल का उपयोग करना चाहिए। और पानी की बर्बादी को रोकना। तो यहाँ पे पानी की बर्बादी जो है वह बहुत जगहों पर होती है, तो उस बर्बादी को रोकना हमें चाहिए कि इन सारी चीज़ों के अलावा में जो चीज़ अपने से हो पाती है उन सारी चीज़ों को कीजिए ताकि जल संरक्षण हो सके। दोस्तों और इम्पोर्टेंट है कि मानसिकता यानी कि मेंटलिटी जो है अगर सही रहेगा सही करने के लिए तो फिर बहुत सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी और जल संरक्षण भी बहुत अच्छे तरीके से हो गया। तो सबसे पहले है कि मेंटलिटी को सही किया जाए, तब जा कर के ये सारी चीज़ें आसानी से हो सकेंगी। तो दोस्तों ये तो थे कुछ उपाय। और जो सबसे इम्पोर्टेंट था यहाँ पर कि जो 22 मार्च को मनाया जाता है World Water Day, तो उसमें जो थीम है एक्सेलरेटिंग चेंज यानी परिवर्तन में तेजी, यही इंपॉर्टेंट है। तो आप लोगों को ये जानकारी को ध्यान रखना है। तो हर साल जो है 22 मार्च को विश्व जल दिवस यानी कि World Water Day मनाया जाता है।